हेलो एबरेबन दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग दा पॉलिटिकल मास्टर में आप सभी का स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम क्लास 12 के पॉलिटिकल साइंस का सेंपल पेपर सॉल्फ करने वाले हैं जो 9 दिसंबर ट्रमन एक्जाम के लेकर सीबेशने जारी किया है और इस वीडियो को दोस्तों खास यह थी है कि इस वीडियो में हम 100% सठीकता और विसलेशन के साथ इस कोशन पेपर सेंपल पेपर को सॉल्फ करेंगे तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक देखेगा ज़िए आप हमारे इस चैनल पर नहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए साथ मैं आपको सभी को बता दे चलों तो प्लीज इस एफट के लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता ही आप हमरे चैनल पर नहीं चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो पहला क्वोश्चन दो है दो सेंपल पेपर दोस्तों वह यह है कि नव सोतंतर देशों को जो नो सोतंतर देश उनके निर्माड के बाद से किसी भी गड़बंदन से दूर रहने के विकल्प मिला और विकल्प वो किसने परदान किया था वो आप सभी को पता है दोस्तों वो है डी यानि नैम नैम यानि नोन अलिगेंट मुमेंट और नाम की स्थापना दोस्तों कब वो थी 1961 में और इसमें के लिए कौन सा सम्मेलन होता तो बेल ग्रेट सम्मेलन तो मैंने आपको पहले क स्थापना होती है इसका पहले सम्मेलन बेल ग्रेट में होता है ठीक है किलियर और नाम के जो संस्तापक हर हम बात करें तो उसमें पांच लोग संस्तापक जो हैं वो है भारत है भारत के परंदिजवाला नहरू है युगसलाविया के जो सब्रास्टीटो मिस्र के गमाल विन्णा के नाम की स्цहापना की थी. चलिए नेस्ट कोशनP पुछा गया है कि महा सक्तियों के लिए छोटे राज क्यों महतपूर थे आज ते पहले दो नमबर में अब्जक्टिव पूछा जाता भर आप इसी का उतर जो है निती आयो की उपाध्यक्ष की निक्ति कौन करता है तो दोस्तों निती आयो की उपाध्यक्ष की निक्ति करता है भारत का प्रधान मंतरी ठीके तो भारत की प्रधान मंतरी वो निती आयो की उपाध्यक्ष की निक्ति करता है अगर निती आयो की प्रतम उपाध्यक्ष की बा आजी स्वल्व हो जाएगा मैं guarantee Le kite ले रहा हूं तर निती ऎयुक के प्रथम उपाद्दैक्ष ए वरतमान में तो वरतमान में ड्. राजीव कुमार टेकर राजीव कुमार टेकर ने गतारी कुमार कि उसी तरह निती be CEO के बारे में पूछा जा सकता यह तो निति आयो प्रतम सीू की आगर अगर टीक है सिंधू सिरी खुळ्णर जित वह थी भारत की निति आयो की प्रतम उपाध्दैक्ष थीół थी और वर्तमान में CEO को मैं दुम के लिए तो वर्तमान में jews TMIरों सीयो हैं अमिताब कांथ वर्तमान में नितियायोक के के हैं CEO है ठीके दोस्तों अमिताब कांथ वर्तमान में नितियायोक के CEO है ठीके ये कोश्चन होगे तो इसके लावा प्रसन आपके क्या पूछा जाता है यहां से तो नितियायोक की सापना कब की गए तो नितियायोक की सापना के लावब दोस्तु नितियाग की फुल फूम भी पूछी जाएगी थीक है यह भी आपको याद कर लेना है तो यह कोष्ण ने दोस्तु नितियाग से इसके लावब में नितियायXT deben validation तो आपको नितियायकी प्रौप की तेक संस्था है तो नितियाग गयर समद्हानिक संस्ता क्या है गैर सेविधानिक संस्ता है क्लियर चलिए अगला प्रसंद करते हैं दोस्तों एक चीज और है एक चीज मैं आपको बताते चलों दोस्तों जो निती आयोग है यह जो है यह सहेकारी संगवाद की परिकलपना पर आतारी जानी सहेकारी संगवाद को मजबूत करत लिए उसे ज्यादा ज्यादा सेर कर देखिए गा क्योंकि इससे अच्छा विस्किलेशन और इससे ज्यादा सचिकता आपको पूरे यूटूब पर किसी भी चैनल पर नहीं मिलने वाली तो चैनल चोटे चैनल नोलेज भर-भर कर मिलने वाली तो प्लीज अपने जोलियों को भर लीजिए और सारे एक्जाम को पास कर जाएगे आप सभी लोग ठीके अगला प्रसन है सोव्यत प्रणाली के बारेम निम्लिकित में से कौन सा कतन सत्य नहीं है ए सोव्यत संग में जटिल सनचना था बी इसकी जटिल मसेंद्री उत्पादन प्रणाली और परिवेंच च क्यों क्रतन बिल्कुल सत्य हैं बट सत्यक्यां है सत्यक्या वह है 1922 वे में सवेट संग उटन यहां डाव्या थी Scr Heartland नौन एंडिया और आपसे आप से मैं प्रसन पूछ रह हूं दो know में किनिडिया पोलिसी भाराष सरक्राइब बनाएगा इसे आप जुरूर कमेंट बोक्स न मताएगा 1214 15 16 ठीक है आपको बताना के निती आयोग सुरी में किनिडिया पोलिसी कब लागू की गई भारत में क्लियर चलिए अगला है दोस्तो प्रस्त नमर चया नाम का विजार र अमाल अब्दुनासिर है घाना के ठीके वाने इन ग्रोमा है और इंडोनीसिया की सुक्रणों हैं तो ये पांच लोग है जो ने ने नैम की स्थापना की थी बाकि इसका चीज दोस्तों पहले एक्स्प्रेसिन मैंने पहले प्रसंड में दे दिया था आप लोगों को ठीके इस प्रमालू प्रेक्षण कहां किये तो पाकिस्तान ने अपने प्रमालू प्रेक्षण किये थी दोस्तों उस प्रमालू प्रेक्षण को पाकिस्तान ने कहां किया था चगाई की पहाड़ियों पर पाकिस्तान ने प्रमालू प्रेक्षण किया था तो ये इसका सहीवतर है राश्ट्री एक्ता की जैसे आपने पहरे चेप्टर न पढ़ा हुआ कि सरानार्थियों का उचित पुनरवाद भी हमारी समस्या थी आना और भारत के छेतरों को एक्ता के सुतने बादना भी एक समस्या थी बट सबसे बड़ी चुनुती को जो दी राश्ट्री एक्ता में ब कोश्ट्री नमबर पूचा गया दोसो की नो सबसे बड़ी चुनुती कों सी थी एक हमने बता ती आपको प्रसन नमर 9 है गुट निपेश आंदोलन के बारे में इनमें से कौन सा गतन गलत है नए उपनिवेसी देसों को सबसे नितियों को आगे बढ़ाने के लिए सक्षम ठीक है गलत बताना में बी किसी भी सैने गड़ बंतर में सामिनोर से निकाल करना सी वैस्विक मुद्व पर तर्रस्ता निति का पालन करना डी वैस्विक आर्टिक्स आसमानताओं के उनमलन पर ध्यान केंद्रित करना तो जो इसमें जो गलत कथन है वो है कथन गलत है दोसो तो वह है C यानि गुट ने पेच्चतर मतलब तरहस्ता बिल्कुल भी नहीं है यह हमने पहले चप्टर में आपको क्लियर करवा दिया है दोस्तों वहाँ पर आप आप जाकर देख सकते हैं तो इसका जो सही उत्तर हो है C आएगा दोस्तों अगला है प्रसे नमर दस निमलिकि 20 वयपार संगठन के स्थापना कब हुई थी? ठीक है तो अगर हम विष्व वयपार संगठन की बात करें दोस्तों तो विष्व वयपार संगठन की इस्थापना 1905 में कब हुई थी? राश्ट संगी के स्थापना दोस्तों उननीस सो 20 में हुई थी और विशू बैंक की जो स्थापना थी दोस्तों वो 1144 में हुई थी तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो सबसे पहला कोन बना था राश्ट संग यानि तीन सबसे पहले आएगा उसके बाद दोस्तों सबसे राज स्रंग के बाद क्या बना था आपका विशु बैंग यानि तीन के बाद चार आएगा फिर उसके बाद किसके दिमार बाद दोस्तों उननी सु इक सर्ड यानि एमनेस्टी इंटरनेसल यानि तीन के बाद दो आएगा फिर एक यानि दोस्तों का जो मुख्याला है 200 WTO का वह जेनेवा में कहां पर है जेनेवा स्वीजर लेंड में पड़ता है और 200 बार संगंटर में कुल कितने सदस देश हैं यूरुपे देश मिला दिया जाए तो 144 देश है एमनस्ष्टी इंटरनेशनल का मुख्यालै कहां है तो ये मुख्यालै कहां है लंदन में इसा तरह रास्चलग आप आप दो समापतो के रासचलग का नाम क्या हो चुका सा कि उनवो तरह नच jus लंडन में जादा जाद ङया कि नियॉलो से लंडन में बट मैं आपको गारंटी दे तो अगर आपने विरु देख रहे हैं दोस्तों आपको 80% question तो दोस्तों ट्रमन का यहीं पर स्वाल हो जाने वाला है clear चलिए प्रसे नमबर 11 प्रसे नमबर 11 देखते हैं दोस्तों निमलिकित में से कौन सन्युत राष्य प्रणाली के तहत प्रम पहला और दूसरा प्रमाड़ किस वर्स में किया था था पहला किया था था इसके बाद दोस्तों जो और में उसमें परदान मंत्रित यह बारत के परदान मंत्री आट ब्रीय रिपाइच पे उसके नेतर्टमें ही हमने अपना सेकंड परवाडू प्ररेक्षण प्रोग्राम में किया था और 1974 में जो प्रेस्न पर्मानु प्रेक्षण था इसमाइलिंग बुद्ध था फिस Parce अगाधर में Smiling बुद्धा इसका कोड़ वर्ट था और दूसरों दोस्टों जो 1998 में जो परमाडू प्रेक्शन किया गया था उस उस ओपरेशन का नाम था ओपरेशन सक्ती ठीके तो यह है और प्रेशन सत्य और प्रेशन स्माइलिंग गुर्धा आपको याद रखना होगा ठीक है चलिए नेस्ट अरब स्प्रिंग निम्लिकित में से किस देश से आगे नहीं बड़ा तो दोस्तों जो अरब स्प्रिंग की सुरुवात अगर हम बात करें तो सुरुवात हुई जो मद्यपुर्वे एस्यक देश हैं वो इससे काफी जादे प्रभावित हुए थे निर्मकुस्ता की वज़े से यह करांती हुई थी चलिए परसन नमल 14 निम्लिकित में से कौन सोव्यस संग के विगटन का प्रणाम नहीं है ए अमेरिका और यूसेसर के बेच वेचार बाकि सभी सोव्यस संग के विगटन का प्रणाम है तीनों तो जो सही उत्तर वो है उत्तर डी चलिए अगला प्रसन दो प्रसन नमल 15 नहरू की विदेश निती के तीन प्रमुक उद्देश से थे वो हैं दोस्तों कड़ी मेहनत से अर्जित संप्रभुत्ता को संरक्षित कर तिर्व आर्थी विकास को बढ़ावा देना यानि इसका जो सही विकल्प है वह है दोस्तों एक दो और तीन इसका जो सही उतर है ये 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 भारत में पुंजी वादी वैस्ता इस्तापत करना नहरू का प्रमुक देश नहीं था उनका उत्देश समाजवादी लोकतांते स समाजवाद की स्थापना करना के लिए रोगे दोस्तों चलिए और जो भारत के पहले प्यदान मंतरी थे और भारत के पहले विदेश मंतरी थे ये भी आपको बात याद में रखनी है अगला निमलिकित में से कौन भारत और चीन की बीच विवादित इस्तल नहीं है वो है लिपू लेग दर्रा अगर हम बात करें तो ये भारत और नेपाल की बीच है भारत और नेपाल की बीच विवाद है और भारतिय राज उत्राखंड के काला पानी में लिपू रोग दर्रा इस्तित है तो ये विवादित इस्तल नहीं बाग के तीनों जो है चाइना सिवाद दोसो देव सांग वैदान की बात करें तो देव सांग मयदान जो है भारत के जम्मू कश्मीर की बीच यह है पूरी भागत में लगदास चेतर चीन अधिकर्त अकसाई चेतर की की सीमा परिस्थित है और यह एक उचा मैधनी अलागा है और 1962 में इस पर कब्जा कर लिए चाइना ने और भारत और चीन की बीच आज भी एक विवादित इस्थल है और आप लोग बात करते हैं कालवान गाटी जिसमें अभी जड़ाप हुई थी ये भी एक विवादित इस्थल है ठीक है तो इसका जो सही उतर्व है डी जो संबंदित नहीं है दोस्तों नैस्ट प्रसन नमर 17 निजाम है निजाम हाइदराबाद के लिए स्वतन दरजा चाहता था उन्होंने नुवंबर 1947 में डैस के लिए भारत के साथ ठहरा समझता किया था जबकि भारत सरकार के साथ बाची चल रहे थी वह तो निजाम और निजाम जो है भ विदेश निति उसकी आरतिक निती का प्रणाम है तिपडी किसकी दोरर की के थी तो लिएश की विदेश निती स्वराप प्रणाम है। कि सेना आवने सामने हो गई थी चलिए क्यूबा मिसायल संकर्ठ के सुव्यtest नंकर राश्पती कों थे और क्यूबा मिसायल संकर्ठ के समय क्यूबा कर राश्पती यह प्रसंख सकता है दोस्तों तो इस से मेरे पिछली वीडियो से में जाग वहाँ से कंफर्म कर लीजी वहां मैंने सारी चीजे वहां पर पढ़ा रिखी दोस्तों चलिए अगला प्रसन अगला प्रसन है प्रसन नमरr 20 इमनस्टी इंटनेशनल कहा है तो दोस्तो एमनस्टी इंटनेश्णल आपको पता है कि इस ओंधिगारों की बात करता है और एमनस्टी इंटनेशनल दोस्तो एक गैर सरकारी संगठन है क्या है एक गैर सरकारी संगठन क्लियर चलिए निमलिकित कतों में से विसम का चैन करें राज पुनर गटन अदिनियम 1906 में लागवा बिल्कुल ठीक हुआ भारत की विवाज 1927 हुआ था रियासोग संक्या 512 नहीं थी तोगला थी यह है तो विसम तो यह है विवारत की सब्सक्राइब था उनिस संता लिए तो विसम अगर बात करें तो रियासोग संक्या 565 थी थी ती के ना की 512 तो यह इसका सही विकल्प है चलिए अगला भारत चीन संगर्स का विबच्ची देवलों पर क्या परभाव पड़ा था तो भारत चीन संगर्स के दर्दा दिया कि बिल्कुल गलत है तो भारत चीन संगर्स के विबच्ची देवलों पर परभाव पड़ा था तो इस अगर हम बात करें भारत चीन संगर्स के इस नीचे देगर बल का सही चे उतर है वो है यह आपका चोथा केवल केवल ठीक है चार जो है चोथा ठीक है ये ये नहीं है ये नहीं है बाकी सभी के है यानी एक दो तीन यानि केवल एक दो तीन और से चोथा तह बिल्कुल गलत है ठीक है चलिए नैस्ट है रूसी करांती पुंजिवाद की विबित आदर्स और समाजवाद की आवसकता से प्रेरी थी तो इसका जो विकल्प है दोस्तो विकल्प और इसका है ए यानि समाजवाद और समतावादी से ठीक है चलिए प्रसन अगला है दोस्तो निमलीखित में से कौन सा कतन सत्म पेरे रिक बार यहां वजा तो जो रूसी करांती ठीगाउटी ती निमलीखित में से कौन सा कतन असत्य है और बाद निजाम राजी के लिए एक स्वतन दर्जा पाने के चुकत थे ए बी है जम्मु और कश्मिर के विले के दस्तवेज पर हस्ताजर करने के लिए तयार था सी जूनागर के मुद्धा राज में एक जन्वत संगरे के बाद सुल जाये गया था डी त्राबन कोर भारत संग में विले करने वाला पहला भारती राज ये नहीं था जी हां हैदराबाद को एक सुतन दराज रखना चाहते थे हैदराबाद के जो निजाम का नाम था वो किया थे दोस्तों हैदराबाद के निजाम का नाम था मीर उस्मान अली क्या था त्रिक्ते पोलो के तायत आपसे पूछा जाता है कि हैदरबाद को किस ऑपरेशन के माद्यम से पुलिस करवाई कि दोबारा माद्यम करवाई की दोबारा 1940 में 13 स्टमबर 1940 को ऐदरबाद राज को भारत में विलाय कर लिया गया ये पहला भारती राज नहीं था तो तरावण कोर जो है भारत में विलाख करने से इनकार करने वाली सबसे पहली रियासती बात में 30. जुलाई, 19. से 47. को तरावण कोर भात का हिस्सा बना ठीक है तो ये भी है ठीक है जुनागड का मुतार राज में एक जनमत संगरे के बाद सुल जाए गया था बिल्कुल जोना करमताग सवारist विला कि मादम से विल्बात पैस्ट कि त्यार था तो दो जो इसका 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 उत्तर आस्त है जम्र कस्मीर जो है विल्बार के असर हों पहले के लियए त्यार निया अधिर уже जोहेंगा इसका बाद में रहे तो सीत यूद कि तरन की नाम के कारण क्योंबर संगर के कारण समें angod 杜र्ण सक्रिय भागदारिट लिए रहो जो देश से आपस में काफी गट जौड बने हुए और तागत्वर थे और दोनों को पता था गर एक ने दूसरे प्राकर्मन दीया दूसरा वा पत्रोत के सिद्धान के कारण प्रसा नमर 26 रूस यूससर का उत्रदगारी क्यों बना तो दोस्तों रूस जो है यूससर का उत्रदगारी क्यों बना इसको लेकर हमार पास विकल्प है रूस ने CIS के गठन का नेतर्ट किया बी इसे समय राष्ट में सोवे सीट विरास्त मिली यह सबसे बड़ा गड़तंतर था और बोरिस एद्धिसीन गोरबाचों के दुलना में आदिक करिश्माई थे तो इसका जो सही उत्तर है वो है दोस्तों वो है दो यानि केवल B और C यानि इसे समय राष्ट में सोवे सीट विरास्त मिली और यह सबसे बड़तंतर था तो B और चीज का सही उत्तर है चलिए अगला प्रसंद दोस्तों 1920 में कॉंगरेश के नाग पर अदिवेशन के बाद से यह सिधान स्विकार किया गया था कि राज्जो का पुनर गठन बासाई अधार पर होगा इसके बाजूत नेता आजादी के बाद इसके खिलाब थे क्योंकि अजादी और विवाजन के बाद चीजे बदल जाती हैं बी विवधान और विगठन का कारण बन सकता है सी मिस्रित अर्थवहस्ता को बनाना डी एक नियोजित अर्थवहस्ता को बनाना तो 1920 में कॉंगरेश के नागपुर अधिवेशन के बास से यह सिधान स्विकार किया गया था कि राज्जों की पुनर गटन बहासा इदार पर होगा इसकी बावजू नेता अजादी के बाद इसके खिलाब क्यों थे क्यों की दोस्तों इससे क्या हो जाता है इससे सबसे पहले आगर हम बात करें तो व्यवधान और विगठन कारण बन सकता है यानि ठीके यह इसके अलावा अगर हम बात करें एक न्यूजियत अर्थवस्टा को अपनाना था तो यह चीज़ें हैं खिलाफ थी और थी यहांनि दो और तीन इसको तो यहां पर देख सकते हैं तो थोड़ा सब और और सब देख लेट हैं तो सबसे पहले और विवाजिय से बद्लग ठी तो यह चीज़ यहां पर सही है नहीं दो और चार सही है इसके ठीक है तो दो एक नियुजित अर्थवस्ता को अपनाना था हमें तो यह चीज़ यहां पर सही है नहीं वर्सोबाद मद देशय गड़राज अवसर की वहस्युक उपलबदता तक नहीं पहुँच सका क्योंकि सोवित परभाव की प्रिश्भुमी देशों में सत्तावाद अमेरिका की भागदारी देशों की प्रब्रगर रूप से अलग थलग प्रगिर्ती तो उच्छों सही उत् वहस्युक उपलबदता तक नहीं पहुँच पाया क्योंकि सोवित परभाव की प्रिश्भुमी की वजए से क्लियर चेले 29 रियास्तों के एकिकरण का कार सरदार बल्ला भी बड़ेल को सोपा गया था निमलिकित में से कौन सा तर्क सही नहीं है तो पहला तर्क उनके पास एक लंबा रांदी थी कि उन बहुता बिल्कुल सही है वह दूर दर्से और आच्छे व्यक्ता थे बिल्कुल सही है मुस्लिम लिक चाहती थी कि एकिकरण कार सादार पटल को सोपा जाए या वह गिरे मंत्री के साथ रियास्त की विवाग मंत्री भी थे तो जो सही नहीं है दोस्तों को है सी ठीक है सी सही नहीं है चलिए अगला प्रसन अबर 30 बारा सरकार ने 1971 में सोवेट संग के साथ संदी प्रहस्तार क्यों किया तो बारा सरकार ने सोवेट संग के साथ संदी प्रहस्तार इसलिए क्यों कि दोस्तों बांगलादे संकट के दुरान भारत को राज रापट्ट की थी प्रसनाबर 31 , नितियायोग के बारे में इन कतनों पर विचार करें गलत कतन का पता लगएं नितीययोग सहिकाई संग्वात की भाहनों को सुनुचित नहीं करतायएं भारत के प्रदान मंतरी नितियो के बतन दख्ष है बिल्कुल सही है, डॉक्टर राज़कुमार नितियो के वरतमान उपाद्ध्ष है तो जो टन गरत है नितिय सैकाई संगवाद की भाहनों को सुनुचित नहीं करता है, तो this is the right answer. सौक तेरपी एक घटना जूड़ी है किसे ठीक है तो सौक तेरपी जो किस घटना थे जूड़ी है दोस्तो प्रसन नमबर 31 ताजाकिस्तान और आजर बजान में मद एसाइस अंगस भी निव इंटरनेशनल एकॉनमिक ओडर यूएस ने साम्यवाद को जड़ से खतम करनी की य तिक है 32 जो है सी इसका राइट एंसर है अगला क्यूबा यूएस हां अगला जोस्तों अगला परसंद है था सब्सक्राइब यह सबसे बड़ा गैरे जितियास में विगरी का संब्द किसे है तो वह सोग तेरपी से विश्कित सबसे बड़ी गराश सेल की नाम से भी जाना सब्सक्राइब उसका दी एंसर दरा इंसर डिस तर्थर का डी इस है और टी उसर लोच त Unterstützung को नई व्यूअ व्यूसर यूधिक विवस्त है तो आमेरीटी राष्ट पती ने जोर्ज बूस्ड ने किस इस सीज्धियू को नहीं वे province है वियू विवस्ता घरा दिए थी वी सन्यूत राश्ट ने ओप्रेशन डेजर डिस्टम के अनुमति दे थी और इसी को ही राश्पती जोज बूस ने प्रशन में अरब स्प्रिंग का प्रणाम तो अरब इस्प्रिंग का प्रणाम क्या था तो अरब स्प्रिंग का 37 QC जो होगा वो है दोस्ट ए निरुंकु ताना साही तो इसका जो सही विकल्प है सहिकारी स्विधा करता की रूप में ठीक है चलिए अगला प्रसंद निती आयोग द्वारा योजनायोग की जगह क्यों ले गई तो निती आयोग द्वारा योजनायोग की जगह इसलिए ले गई ताकि दोस्तों विकास की कठीन चुनूतियों से निपठने के लिए और अधि उत्राश्य किस प्रकार अधिक महतर्पुड भूम का निभास के नुए मानव धिकार कुलंगन के बारे में अधिक मुखरों कर और अपरिवर्तन का अभुलत करके यह जो है उसका विकल्बि सही यह अगला प्रसन है अगला प्रसन पुछा कि दोस्तो अप्रेल उनिस सो नन्चास में उत्री अटलाटिक सदी संगतन बार राज जोग संग था बिल्गुल था जिसने गोशना कि कि यूरोप या उत्री अमेरिका में उनसे किसी एक पर ससस हमले को उन सभी हमला माना जाएगा कार अभीकतन की सही वेक्या नहीं है सी अभीकतन गलत है लेकिन कारण से लेकिन कारण गलत है तो इसका 14 का जो उत्तर है वह है दोस्तों जैसी यहां पर सिंपल सम्दमाग को पता होना चाहिए कि अप्रेल उनिस निन चास में नाटो की स्थापना की कि इसमें जो बारह राज्जों ने इसे मिलकर संग्टन की स्थापना किया गोशन की उरोप या उतरी अमेरिका में उनसे किसी एक सस पर हमले उन पर भिमला माना जागा यह बिल्कुल ठीक है अपका जो अभिकतन तो बिल्कुल सत्य है ठीक है कारण कारण परतेख राज दूसरी की मदद करने के लिए बात देओगा ठीक है अभिकतन और कारण दोनों से लेकिन कारण जो है अभिकतन की से वेख्या नहीं तो बीज़ दराइट एंसर ठीक है परसन अभिकतन और कारण दोनों से लेकिन कारण अभिकतन की से वेख्या नहीं है नैस्ट दावा सन्युत राश्ट के सभी सदस्यों के पास एक वोट है हलकि 27 सदस्यों से नकारात्मक तरीके से मदान कर सकते हैं कारण विकासील दुनिया में विकास के कई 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 अलग अलग इस तो पर देश सामिल है तो यहां पर भी अभिकतन और कारण दिया गया है दोस्तों तो जो ब्यारिश में को उत्तर वो है अभिकतन और कारण दोनों सही है लेकिन कारण अभिकतन की सही वेख्या नहीं है तो B is the right answer सोव्यत संग प्रसासनिक और रादनितिक अर्थों में भी इस्तिर हो गया था कारण दिया गया है कि सोव्यत विवस्ता समाजवाद की विचार धारा पर आधारित थी तो सोव्यत विवस्ता समाजवाद की विचार धारा पर आधारित थी तो यहां पर दोस्तों अभिकतन और कारण एक अभिकतन की सही वेख्या करता है तो ए इसका सही वेख्या करता है भारत ने समीतराष में विच्त्य विद्वाद दिया है और इसके भुकतान पर हमेसा लड़करा था रहा बट इसके भुकतन पर हमेसा लड़कराए नहीं तो ए जो उसका कतन गलत है तो दोस्वों जिर्स की साहिए है विलकुल भी सही है उसका उत्तर है दो, तीन और चार सही है इसके दावा निती आयोक ऐक गैर सवददा इन निकाय बिलकुल ठीक है भारत की मुक्खे मत्धर नितिय आओके पड़े नदच और दिया भिलकुल गलत है तो इसमें कतन सही परंतु कारण गलत है ठीक है तो अभी कतन सही परंतु कारण असत है तो 45 का दोस्तों क्या जाएगा निमलिकित में से किस मामले में अंतराश्य संगठन मदद करता है तो 46 में अगर हम बात करें पहला है बहतर रहने के सिद्धी लोकतांती देशों की करता है दोस्तों सान्ति और युदर के मामलों में ठीक है दीस के मानू दिकार के मामलों में और बियदी से, चलिएły, 47 बहाथा के दार पर राजजों की पुनिर गठन का नकारतम प्रभाव पड़ा, तो बहाथा के दार पर राजजों की पुनिर गठन का नकारतम्ऺ प्रभाव पड़ा, लुक्ल आप सोी, जग जाहिर दो, देश काई, छोटे चेतरों में, अलगलग तो इसलिए मानागी दोस्तो क्योंकि अमेरिके गुटने लोकतां से समर्टक होने और पुंजिवाद बढ़ा दावा किया था अमेरिका नमें ऐसा भारत का साथ लिया अमेरिका ने अपनी सबी नितियों में भारत का समर्टन किया अमेरिका भारत के बहुत क्रीब था तो यह था दोस्तों ए इसका जो सही विगलब था तो यह इसका विगलब सही है गया यह सबसे बड़ा सबसे अचानक और अलिनियोजीत और दुखत अस्तांतरण था यह इसका विवाजन के मार में कौन कौन सी बड़ी कटना है थी इसका भूद भी उत्तर आपको दे देना है दोस्तों बहुत हसाना सब कुछा गया है यदि भारत के वाजन नहीं होता तो विश्वे में बात की क्या स्थीति होती ठीक यह सब कोश्चन दोस्तों यानि आप कह सकते हैं एक परकार से है गद्यास का जो कोश्चन आपको पढ़कर कर रहे हैं वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएक दो इस वैजैसे मैं इसको नहीं सोल्व कर वा रहारा है तो किसी वीडियो कैसे लिए अच्छी लगे तो प्लीस इस लाइक कर दीजेगा और मैं गैरंटी कहता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे क्योंकि इसमें मैंने सटीक्ता से विस्टेशन किया है और आपको बहुरती ज्यादा हेल्प करने वाली आकामी परिक्षाव को ले